हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का बी एस रिव्यूज़ में। आज हम लोग review करेंगे नेटफ्लिक्स की web series money heist season five के volume two को। तो इस वीडियो को अंत तक ज़रूर देखना। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Money Heist season 5 का volume 2 अभी कुछ ही देर पहले नेटफ्लिक्स पर रिलीज़ हो गया है। इस वॉल्यूम में भी टोटल पाँच एपिसोड हैं और हर एपिसोड पचपन से पचहत्तर मिनट के आसपास का है। और हाँ, Money Heist hindi में भी अवेलेबल है। तो अगर आप लोगों ने अभी तक Money Heist नहीं देखी है तो आपको लैंग्वेज की कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। और आगे कुछ भी बोलने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूँ कि इस वॉल्यूम को समझने के लिए आपको इस सीरीज़ के पिछले साढ़े चार सीज़न देखने पड़ेंगे, तभी आपको ये वॉल्यूम समझ आने वाला है। और अगर आप लोगों ने वो साढ़े चार सीज़न इंजॉय करे थे तो आप इस वॉल्यूम को भी काफ़ी ज़्यादा इंजॉय करने वाले हो। और ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ, इस पर तो मैं आगे वीडियो में बात करूँगा। अगर हम इसी कहानी की बात करें तो ये वॉल्यूम वहीं से स्टार्ट होती है जहाँ पे पिछली वॉल्यूम खत्म हुई थी, यानी टोक्यो की डेथ हो चुकी है और ये सारे लोग बैंक में फंसे हुए हैं। तो उसके बाद इन सबकी लाइफ में आगे क्या क्या होता है और अब प्रोफेसर इनको बाहर निकालने के लिए क्या कुछ करेगा, यही सब इस वॉल्यूम की कहानी है। अगर हम इसके स्क्रीन प्ले की बात करें तो पर्सनली मुझे इस वॉल्यूम के स्क्रीन प्ले भी काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है, क्योंकि इस वॉल्यूम में जिस तरह के इमोशंस हमें देखने को मिलते हैं और हमें पता चलता है कि ये लोग एक दूसरे से कितना ज़्यादा कनेक्टेड हो चुके हैं और अब ये लोग एक दूसरे के लिए कितना कुछ इमोशनली फील करते हैं, वो सब इतना ज़्यादा अच्छा है कि हम लोग भी इनके इमोशंस के साथ बहते चले जाते हैं। क्योंकि अगर आप लोगों ने Money Heist सीरीज़ को स्टार्टिंग से फॉलो करा होगा तो आपको पता होगा कि स्टार्टिंग में इन लोगों के मन में एक दूसरे के लिए कोई भी इमोशन नहीं थे, यहाँ तक कि ये लोग एक दूसरे का असली नाम तक नहीं जानते हैं। लेकिन अब जब ये सीरीज़ एंड होने वाली है और जिस तरह के इमोशंस इन लोगों के मन में एक दूसरे के लिए आ चुके हैं वो सब इतने ज़्यादा अच्छे हैं कि बस मज़ा आ गया है। और सच में जिस नोट पे ये वॉल्यूम स्टार्ट होती है और हमें बताया जाता है कि ये सारे लोग कितने ज़्यादा इमोशनल ब्रेकडाउन से गुजर रहे हैं और इन सबके साथ कितना कुछ हो चुका है और इन सब के ऊपर से इन्हें पुलिस, गवर्नमेंट, इन सबसे भी बचना है, वो सब इतना ज़्यादा अच्छा है कि मैं तो स्टार्टिंग से इस वॉल्यूम में इन्वेस्ट हो गया था। और फिर जिस तरह से ये वॉल्यूम आगे बढ़ी है और अपनी पूरी सिचुएशन को एक्सप्लोर करना स्टार्ट करा और हमें बताया गया कि प्रोफेसर किस तरह का दिमाग लगा रहा है और किस तरह से ये सारे लोग यहाँ से बचने की कोशिश कर रहे हैं और साथ ही साथ ये कितने ज़्यादा इमोशनल भी हैं, वो सब भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया क्योंकि इन सारी चीज़ों को जिस तरह से लिखा गया है ना वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और जहाँ तक बात है ट्विस्ट एंड टर्न्स की तो वो भी कमाल के हैं। स्पेशली लास्ट के दो एपिसोड मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आए हैं और सच में जिस तरह से उन एपिसोड्स को लिखा गया है ना वो बहुत ज़्यादा धमाकेदार है। और सच में उन एपिसोड को देखने के दौरान हम भी काफ़ी सारे इमोशन से गुजरते हैं, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। और जहाँ तक बात है कैरेक्टर डेवलपमेंट और कैरेक्टर्स के बीच डायनामिक्स की, तो इस वॉल्यूम में हमें सभी कैरेक्टर्स की एक नई आर्क देखने को मिलती है और जिस तरह से उस आर्क को लिखा गया है ना वो बहुत ज़्यादा अच्छा है। और जो कैरेक्टर्स के बीच के डायनामिक्स है वो भी इस वॉल्यूम में काफ़ी ज़्यादा अच्छे हो चुके हैं। लेकिन अगर हम इस वॉल्यूम के नेगेटिव पॉइंट्स की बात करें तो अगर आप लोगों ने इस सीरीज़ के पिछले साढ़े चार सीज़न एंजॉय करे थे तो आपको इस सीज़न में भी कोई भी प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलेगी और आप इस वॉल्यूम को भी काफ़ी ज़्यादा एंजॉय करने वाले हो, क्योंकि इस वॉल्यूम को भी उसी तरह से लिखा गया है जिस तरह से इस सीरीज़ के पिछले साढ़े चार सीज़न लिखे गए थे।
इसीलिए अगर आप इस सीरीज़ के फ़ैन हो तो आपको इस वॉल्यूम में एक भी नेगेटिव पॉइंट नहीं मिलेगा। और अगर हम एक्टिंग की बात करें तो सभी एक्टर्स का काम धमाकेदार है, फिर चाहे आप किसी की बात करो, पर्सनली मुझे सभी एक्टर्स का काम बहुत ज़्यादा पसंद आया है। और जहाँ तक बात है डायरेक्शन और एडिटिंग की, तो डायरेक्शन तो इस वॉल्यूम का बहुत ज़्यादा अच्छा है, क्योंकि जिस तरह से डायरेक्टर ने इस पूरी सीरीज़ को एंड करा है ना, वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और जो एडिटिंग है वो भी मुझे बहुत ज़्यादा पसंद आई है। और अगर हम प्रोडक्शन क्वालिटी की बात करें तो तो लाजवाब है ही। तो ओवरऑल मैं यही बोलना चाहूँगा कि अगर आप लोगों को मनी हाइस्ट सीरीज़ के पिछले साढ़े चार सीज़न पसंद आए थे तो आपको ये वॉल्यूम भी पसंद आने वाला है। लेकिन अगर अभी तक आपने मनी हाइस्ट सीरीज़ नहीं देखी है तो मेरी तरफ से तो ये सीरीज़ रिकमेंडेड है। ऑल्दो ये कोई माइंड ब्लोइंग सीरीज़ नहीं है, लेकिन फिर भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी सीरीज़ है, इसलिए मेरी तरफ से तो ये सीरीज़ पूरी तरह से रिकमेंडेड है। और अगर आप लोगों ने ये वॉल्यूम देख लिया तो मुझे कमेंट्स में ज़रूर बताना कि आपको ये वॉल्यूम कैसी लगी। और अगर आपको वीडियो से रिलेटेड कोई सजेशन या शिकायत करनी हो तो भी आप हमें कमेंट्स में बता सकते हैं, या फिर हम इंस्टाग्राम और ट्विटर पर भी फॉलो कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
आज के लिए बस इतना ही दोस्तों। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपने दोस्तों में ये वीडियो शेयर कर देना। मैं मिलता हूं आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।